दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे BMS मतलब Battery Management system के बारे में। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ BMS पड़े हैं और इसमें से ये जो वैरायटी है इन्हें हम कहते हैं 1S, मतलब सिंगल सेल के ये जो है ये BMS है। उसमें ये जो है ये कुछ ग्रीन वाले हैं और यहाँ पे ये ब्लू वाला है। हालांकि ये दोनों भी जो है उनकी कार्यप्रणाली एक जैसी है। जो ब्लू BMS है इसके ऊपर ये निकल स्ट्रिप लगाए गए हैं ताकि इसको हम सेल के ऊपर अच्छी तरह से सोल्डर करें। तो जहाँ पे सिंगल सेल की जरूरत होती है वहाँ पे 1S BMS आते हैं। इससे आपको बड़े BMS भी मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पे आपके सामने रखा हुआ है 7S BMS, जिसमें 7 सेल एक साथ सीरीज में लगाए जाते हैं, तो ये 7S BMS है। इससे बड़ा भी आता है, जैसे 8S BMS आता है, या फिर इससे छोटा भी आपको मिलता है, मतलब 2S, 3S, 4S इस तरह से BMS भी आते हैं। तो ये आपके कम्प्लीटली रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड होता है कि BMS जो है वो कितने सेल का आपको जो है ये लगाना है। BMS कोई भी हो, कुछ कंपोनेंट्स जो है वो इनके अंदर कॉमन होते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ये 6 लेग का बैटरी प्रोटेक्शन आईसी है। इस आईसी का काम होता है चेक करना कि कहीं हमारी जो बैटरी है वो ओवरचार्ज तो नहीं हो रही, कहीं हमारी जो बैटरी है वो डीप डिस्चार्ज में तो नहीं जा रही। तो ये जो सारे प्रोटेक्शन फीचर हैं वो देने का काम ये 6 पिन वाला बैटरी प्रोटेक्शन आईसी करता है। चिंता मत कीजिए, ये जो प्रोटेक्शन है ये सच में होते हैं या नहीं ये हम इस वीडियो के अंदर टेस्ट भी करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। अब ये जो आईसी है ये कमांड देता है इन मॉसफेट को। तो इस वाले BMS के अंदर आप देखिए 6 मॉसफेट लगे हैं। जो मॉसफेट होता है वो कनेक्शन को ऑन ऑफ करने का काम करता है, मतलब एक तरह से स्विच का काम करता है। जैसे ही इस आईसी को लगता है कि भाई हमारे बैटरी में गड़बड़ हो रही है, बैटरी ओवरचार्ज होने लगी है, तो वो कमांड देगा इन मॉसफेट को और ये जो मॉसफेट है ये स्विच ऑफ होके हमारे बैटरी का कनेक्शन जो है कट कर देंगे और हमारे बैटरी को जो है वो प्रोटेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए ये एक 7S का BMS है, इसमें भी जो बेसिक कंपोनेंट है वो कुछ इसी तरह से होंगे। यहाँ पे आपको कुछ आईसी मिलेगी, हालांकि जो आईसी है ये बड़ी होती है क्योंकि ऑफकोर्स को जो है ज़्यादा सेल है उनको कंट्रोल करना है। मॉसफेट भी आपको बड़े मिलते हैं। ये जो पर्टिकुलर BMS है ये पैसिव बैलेंसिंग के साथ में आता है, तो यहाँ पे बैलेंसिंग करने के लिए कुछ रजिस्टर भी जो है वो लगाए गए हैं। दोस्तों, नंबर ऑफ सेल्स के अलावा आपको एक और स्पेसिफिकेशन के ऊपर बिल्कुल ध्यान देना है, that is the cell voltage. अब ये जो BMS है ये आते हैं 3.6 और 3.2 वोल्ट में, तो कौन सा BMS कहाँ पे लगाना है। फॉर एग्जांपल ये जो BMS है गाइस ये 3.6 वोल्ट का है, तो जो 3.6 वोल्ट का BMS होता है वो इस तरह के 18650 Lithium आयन सेल, जिसको हम जो है लिथियम कोबाल्ट सेल भी कहते हैं, या फिर हमारी जो लिथियम पॉलीमर बैटरी होती है, मोबाइल की बैटरी होती है, इस तरह के अगर आपको कोई भी 3.6 या 3.7 वोल्ट के सेल को प्रोटेक्ट करना है, चार्ज करना है, तब आप जो BMS लगाएंगे वो 3.7 वोल्ट वाला BMS लगाएंगे। इसके अलावा एक और BMS आता है जो होता है 3.2 वोल्ट का। यहाँ पे आपके सामने ये जो 1S BMS हैं ये 3.2 वोल्ट वाले हैं, और ये जो 3.2 वाले 3.2 वोल्ट वाले जो BMS हैं ये लगाए जाएंगे LFP, मतलब lithium ferro phosphate या फिर जिन्हें हम कहते हैं Lifepo4 Cells, उनके साथ में आपको ध्यान से 3.2 वोल्ट वाला BMS ही लगाना है। क्योंकि गाइस क्या होता है कि 3.2 और 3.6 वोल्ट वाले BMS के अंदर जो इसके पैरामीटर होते हैं, जो वोल्टेज होते हैं, वो अलग अलग होते हैं, क्योंकि ऑफकोर्स हमारी जो Lithium cell की केमिस्ट्री है वो भी अलग होती है। तो आपको इसके अंदर गड़बड़ नहीं करनी है। 3.2 और 3.6 वोल्ट वाले BMS को अगर आप मिक्स कर देंगे तो प्रोटेक्शन आपको नहीं मिलेगा, आपकी जो Battery है वो ख़राब भी हो सकती है। दोस्तों BMS के ऊपर हमने कुछ वायर्स जो हैं उनको सोल्डर कर लिया है ताकि इसकी जो टेस्टिंग है इनको हम अच्छी तरह से कर पाएँ। वैसे इस वीडियो में बताई गई कोई भी चीज़ अगर आपको खरीदनी हो, जैसे ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा soldering stand, soldering iron, multimeter या फिर ये BMS खुद, तो मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट के अंदर कुछ Affiliate Links होते हैं। मुझे सपोर्ट करने के लिए उन Affiliate Links का इस्तेमाल ज़रूर करें। इस BMS का टॉर्चर टेस्टिंग करने के लिए हम एक बिल्कुल नायाब सेटअप का यूज़ करेंगे। आइए सबसे पहले कनेक्शंस को समझ लेते हैं। तो यहाँ पे लगा हुआ है एक पावर बैंक जो कि इस DC to DC buck converter को चला रहा है। अभी जो DC to DC buck converter है इसके ऊपर ट्रिम पॉट होता है, मतलब अलग अलग वोल्टेज देकर हम इस जो बेचारा BMS है इसको टॉर्चर कर पाएंगे। अब ये जो DC to DC buck converter है इसका जो आउटपुट है यहाँ पे देखिए ब्लू और रेड वायर लगी हुई है, पॉजिटिव में रेड है। तो ये जो वायर्स हैं इनको मैंने यहाँ पे लगा दिया है BMS के बी प्लस और बी माइनस वायर में। थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं, देखिए बी प्लस और बी माइनस के अंदर हमने जो है ये कनेक्शन कर दिया है। मतलब फिलहाल हमारा ये जो बक कन्वर्टर है गाइज ये एक्चुअली एक Battery का काम कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो Battery का वोल्टेज है वो 3.34 वोल्ट जो है ये हम इस BMS को दे रहे हैं। मतलब यहाँ पे हम इसको एक तरह से बेवकूफ़ बना रहे हैं कि ये जो बक कन्वर्टर है ये हमारी Battery है। तो यहाँ पे जो P plus और P minus मतलब जो पावर आउटपुट के जो वायर हैं ग्रे और ब्लैक वाले, ये हमने लगा दिया है हमारा trusty multimeter that is Sigma 313A, एक बहुत ही बढ़िया पावरफुल Clamp meter है। और इसके ये जो प्रोब है इसके साथ में इसका आउटपुट जो कनेक्शन है वो कर दिया है। मतलब यहाँ पे अगर हम समराइज करें तो ये हो गई हमारी Lithium Battery, ये हो गया प्रोटेक्शन और ये हो गया हमारा Clamp meter. अब फिलहाल ये जो गाइस बक कन्वर्टर है ये देखिए 3.34 वोल्ट दे रहा है हमारे इस BMS को। आपको थोड़ा सा एक्सपोजर कम करके बताता हूँ। 3.34 वोल्ट दे रहा है और वही जो वोल्टेज है ये हमारे मल्टीमीटर के अंदर रीड हो रहा है, दैट इज़ 3.35। हल्का फुल्का फ़र्क होता है, इतना चलता है। तो आइए देख लेते हैं कि जैसे ही हमारी ये जो Battery है ये डाउन होने लगती है तो क्या डाउन होने के बाद में लो कट का जो काम है ये हमारा BMS प्रॉपरली कर पाता है या नहीं। तो यहाँ पे जो थोड़ा लाइट है इसको हम कम कर देते हैं ताकि थोड़ा सा जो ग्लेयर है वो कम हो जाए। तो let's turn this on, I think ओके, तो ये जो ट्रिम पॉट है इसकी मदद से हम जो बैटरी का वोल्टेज है इसको हम कम करेंगे। मान लीजिए हमारी जो बैटरी है ये डिस्चार्ज हो रही है, थोड़ा सा मैं ये ये लगा देता हूँ ताकि आपको ये दिख जाए। और अब देखिए हमारा जो Lifepo4 यानी Lithium ferro phosphate Battery होता है, करीब ढाई वोल्ट उसको मिनिमम हमारे जो लो कट है वो रखना चाहिए। ढाई वोल्ट से नीचे अगर आप बैटरी यूज़ करेंगे तो बैटरी जो है वो डैमेज हो सकता है। तो अब देखिए 2.5, और जैसे ही हम का हम जो है बिल्कुल थोड़ा सा भी 2.5 से नीचे गए, हमारे BMS ने जो है हमारे बैटरी को प्रोटेक्ट कर दिया। इसका जो वोल्टेज है जैसे ही ढाई वोल्ट से नीचे गया आउटपुट बंद हो गया, मतलब हमारा जो लोड चलना है वो बंद हो गया। तो इस टेस्ट के अंदर ये जो है ये पास होता है। अब आइए देखते हैं कि इसकी रिकवरी कब मिलती है। भाई हमने जो सेल है इसको रिकवर होने दिया, इसका वोल्टेज जैसे ही इंक्रीज़ होता है तो यहाँ पे देखते हैं कि आउटपुट हमको कब मिलेगा। 2.7, मेरे हिसाब से ये 2.9 या 3 वोल्ट होना चाहिए। जी हाँ, 3 वोल्ट जैसे ही हमारे सेल के अंदर आ गए, अब देखिए हमारा जो BMS है उसने आउटपुट देना चालू कर दिया। अब एक और हम टेस्ट कर लेते हैं, that is very important. मान लीजिए भाई हमारा जो सेल है उससे हम कोई लोड चला रहे हैं और जो लोड है वो शॉर्ट हो जाता है, तो ये जो आउटपुट के पावर के जो वायर हैं इसको डायरेक्टली मैं आपके सामने शॉर्ट करूंगा, देखिएगा यहाँ पे। तो ये जो है सीधा सीधा शॉर्ट कर दिया हमने, और आप देखिए इसने अगेन इसका जो शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है वो भी काम करता है, इसने तुरंत आउटपुट को बंद कर दिया। जैसे ही हम निकालेंगे ये अपने आप रिकवर भी हो जाता है। तो ये बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि जो रिकवरी है वो इसके अंदर इनबिल्ट दी हुई है। तो अब देखिए ये जैसे ही हम इसको शॉर्ट करेंगे ये सप्लाई काट देगा, और जैसे ही हटाएंगे ये जो तीन वोल्ट है हमारे बैटरी के वो यहाँ पे आने लग गए। मैंने ये ब्लू निकल स्ट्रिप वाला BMS सोल्डर कर लिया। आइए इसके प्रोटेक्शन भी एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले इस ब्लू वाले BMS का हम टेस्ट करेंगे लो कट। तो आइए इसको हम वोल्टेज को घटाते हैं। पहले वाले इसमें ढाई वोल्ट था, तो आप यहाँ पे देखिए ढाई वोल्ट पे इसने लो कट नहीं किया है। हो सकता है इसका लो कट और ज़्यादा नीचे हो, तो हम इसको और भी नीचे लेके जाते हैं और 1.9 मतलब करीब 2 वोल्ट के ऊपर जो है ये लो कट हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे सिर्फ दिखने में फ़र्क नहीं है, ये जो अलग अलग BMS है इनके कैलिब्रेशन में भी फ़र्क है। और मेरे हिसाब से 2 वोल्ट का जो लो कट है वो बहुत ही कम है आपके बैटरी के लिए। तो जब भी आप इस तरह के BMS आपके बैटरी प्रोजेक्ट में लगाएं, एक बार इनको इस तरह से टेस्ट कर लें ताकि आपको पता चले कि इनके जो प्रोटेक्शन है वो एक्चुअली कैसे होते हैं। नेक्स्ट प्रोटेक्शन रहेगा शॉर्ट सर्किट। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली इन वायर्स को जो है शॉर्ट कर देता हूँ। आप लोग ये मल्टीमीटर के डिस्प्ले के ऊपर ध्यान दीजिएगा। तो ये मैंने कर दिया शॉर्ट, और एटलीस्ट इसका जो शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है वो अच्छी तरह से काम कर रहा है। आइए शॉर्ट निकाल के देखते हैं। तो ये इसकी सेल्फ रिकवरी भी हो गई, मतलब इसमें सेल्फ रिकवरी का भी फीचर दिया हुआ है।
दोस्तों वायरिंग में मैंने जो है वो कुछ चेंजेस किए हैं, क्योंकि अभी ये जो BMS है इसका हाई कट मतलब जो ओवर चार्ज प्रोटेक्शन होता है उसको हमें टेस्ट करना है। तो यहाँ पे ये जो पावर बैंक है ये तो बिल्कुल सेम है, ये इस बक कन्वर्टर को पावर देगा। बक कन्वर्टर के आउटपुट में आप देखिए मैंने ये ग्रे एंड ब्लैक ये वाले जो वायर्स हैं इनको लगा रखा है और ये वायर्स जाते हैं आपके BMS के पी प्लस और पी माइनस। यहाँ पे आप देखिए इसका पावर पॉजिटिव और पावर नेगेटिव, मतलब फ़िलहाल यहाँ पे ये जो DC to DC buck converter है गाइज ये एक चार्जर का काम कर रहा है, हमारे Lithium cell को चार्जिंग जो है ये दे रहा है। अब ये जो BMS है इसके आउटपुट के अंदर जो बैटरी टर्मिनल्स हैं यहाँ पे आप देखिए ये जो बैटरी टर्मिनल्स हैं बी माइनस और बी प्लस, यहाँ पे मैंने लगा रखा है ये कैपेसिटर, क्योंकि गाइस क्या होता है कि ये जो BMS होते हैं ये कई बार फॉल्टी आ जाते हैं, नकली आ जाते हैं, तो किसी अच्छे Lithium cell किसी महंगे बैटरी के साथ में हम जो रिस्क है वो नहीं ले सकते। तो मेरी जो टेस्टिंग होती है वो इस तरह से कैपेसिटर लगा के जिग के ऊपर ही होती है। तो यहाँ पे ये जो कैपेसिटर है ये हमारे बैटरी का काम करेगा, ठीक है। और इस बैटरी मतलब इस कैपेसिटर के पैरेलल में मैंने ये Clamp meter जो है लगा रखा है, जो हमारे इस डमी बैटरी की वोल्टेज जो है ये बता रहा है। तो फिलहाल आप देखिए यहाँ पे हमारा जो बक कन्वर्टर है ये 3.2 वोल्ट दे रहा है। मैं थोड़ा सा एक्सपोजर और कम कर देता हूँ, इसको डिम कर लेते हैं ताकि आपको ये इसका डिस्प्ले दिखे। I hope you can see this. आप देखिए यहाँ पे ये 3.2 वोल्ट बता रहा है और हमारा ये जो Clamp meter है ये भी बिल्कुल वही रीडिंग बता रहा है 3.2 वोल्ट, ठीक है। अब ये जो BMS है गाइज ये Lifepo4 यानी Lithium ferro phosphate का BMS करके बेचा गया है और वेबसाइट का दावा है कि इस BMS के अंदर जो हाई कट है वो करीब करीब 3.7 वोल्ट के आसपास जो है वो लगना चाहिए। तो आप लोग जो हैं इन मीटर्स के डिस्प्ले के ऊपर फोकस कीजिए। मैं इसका जो वोल्टेज है इनको इंक्रीज़ करता हूँ और आपको बताता हूँ कि इस BMS के अंदर ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन है या फिर नहीं। तो गाइस हमारा जो Lifepo4 सेल होता है उसके अंदर रिकमेंडेड जो मैक्सिमम चार्जिंग वोल्टेज होता है वो होता है 3.6 या फिर 3.65 वोल्ट। तो आप यहाँ पे देखिए मैं इस पोटेंशियोमीटर को घुमा रहा हूँ, 3.63, 3.65 हो गया और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 3.65 या 3.66 जो वोल्टेज है ये बता रहा है। हम इसको और थोड़ा सा ऊपर लेके जाते हैं तो आप यहाँ पे देखिए 3.68 कर दिया, 3.7 हमारे मीटर पे भी 3.7 है, मतलब अभी तक इसका जो हाई कट है वो लगा नहीं है। थोड़ा सा इसका जो हाई कट है वो मेरे हिसाब से थोड़ा ऊपर है, इसको एक्यूरेट 3.6 या 3.65 के ऊपर दे देना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा और ऊपर जाके हम देख लेते हैं। तो इसको मैंने कर दिया 3.7, 3.8, जी हाँ, 3.8 के ऊपर आप जैसे ही हमने इसका सेटिंग किया, आप यहाँ पे देखिए इसका जो वोल्टेज है वो एक्चुअली नीचे गिरने लगा है, क्योंकि ये जो कैपेसिटर है इसका चार्ज कम हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस मीटर के ऊपर कि इसका जो हाई कट है वो बाकायदा काम करता है और इसका जो वोल्टेज है वो नीचे गिरने लगा है, क्योंकि कैपेसिटर जो है वो अपने आप डिस्चार्ज हो रहा है। तो आइए एक बार इसकी रिकवरी भी देख लेते हैं कि ये रिकवर होता है या नहीं। तो इस वोल्टेज को हम थोड़ा सा कम करेंगे, आप देखिए। तो जैसे ही हम इसको नीचे लेके आए 3.4 पे, आप देख लीजिए 3.43 और 3.43 ये मैच हो गया, मतलब इसकी जो चार्जिंग है ये वापस ऑन हो गई। और एक बार और हम इसको देख लेते हैं हाई कट इसका प्रॉपरली चलता है या नहीं। तो आप यहाँ पे देखिए दोनों मीटर्स एक साथ बिल्कुल ध्यान से, तो ये कर दिया 3.65, 3.7, थोड़ा कम होना चाहिए था, लेकिन I believe कुछ ना होने से तो कुछ ना कुछ प्रोटेक्शन होना अच्छी ही बात है, क्योंकि प्रोटेक्शन नहीं होगा तो हमारे सेल जो हैं बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगे। तो अब देखिए 3.73, 3 पॉइंट, ओके, मैं काफ़ी धीरे धीरे पोटेंशियोमीटर को जो है घुमा रहा हूँ ताकि हमें एक एक्यूरेट जो वैल्यू है उसकी मिले। इसके मैनुअल में मेरे हिसाब से if I remember correctly 3.75 लिखा है हाई कट। तो आप यहाँ पे देखिए और ये नीचे गिरने लगा, ठीक है, मतलब 3.75 या 3.8 के आसपास जो है वो इस BMS का हाई कट लग जाता है और फिर ये चार्जिंग को काट देता है, और जिस तरह से हमारा कैपेसिटर धीरे धीरे डिस्चार्ज होता है उस तरह से ये डिस्चार्ज जो है ये होने लगा है। तो गाइस मेरे हिसाब से सभी जो टेस्ट हैं उसके अंदर ये जो पर्टिकुलर BMS जो है ये पास होता है। इस तरह का BMS अगर आपको खरीदना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन या फर्स्ट कमेंट के अंदर मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब कुछ इस तरह के DC to DC buck converter या मल्टीमीटर्स के बारे में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके स्क्रीन के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक्स 101 प्लेलिस्ट का जो कार्ड आ रहा है इसको आप एक बार क्लिक कर लीजिए। और अगर आप बैटरी के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो ऑल अबाउट बैटरीज प्लेलिस्ट को जाके चेक कर लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.